जिला परिषद और पंचायत समिति उपचुनाव को वोटिंग को सिर्फ छह दिन बाकी है। पाँच अक्टूबर को मतदान होना है। शासन ने चुनाव की सारी तैयारी पूरी कर ली है। वहीं दूसरी ओर सभी पार्टियों और निर्दलीय उम्मीदवारों का प्रचार जोरों से चल रहा है। सभी पार्टी नेताओं और पदाधिकारियों का ओबीसी सीटों वाले सर्कल में गांव-गांव तूफानी दौरा शुरू हो गया है। एक ही दिन में अनेक गांवों को कवर किया जा रहा है। जिला परिषद की सत्ता में पुनः पूर्ण बहुमत को कायम रखने के लिए जहां कांग्रेस पूरा जोर लगा रही है, वहीं भाजपा भी अपनी सीटें बढ़ाने की कवायद में लगी हुई है।
उपचुनाव के प्रचार के लिए ग्रामीण भागों के नेताओं ने ही कमान संभाल रखी है। कांग्रेस के जिलाध्यक्ष राजेंद्र मुलक, मंत्री सुनील केदार का तूफानी दौरा चल रहा है। वहीं राष्ट्रवादी कांग्रेस के जिलाध्यक्ष बाबा गुजर व पदाधिकारियों ने पांच सीटों में कमान संभाल रखी है। शिवसेना के लिए आशीष जायसवाल, राजेंद्र हरने प्रचार कर रहे हैं। बीजेपी के जिलाध्यक्ष अरविंद गजभिये और अन्य पदाधिकारी सभी 16 सीटों पर प्रचार में लगे हुए हैं। इनके अलावा Shekap, Ambedkar right party of India, Prahar, Vanchit Bahujan Aghadi के उम्मीदवार भी इस चुनावी जंग में अपनी किस्मत आजमाने के लिए नागरिकों से वोटों की अपील कर रहे हैं। मात्र छह दिनों में पूरे जिले की सभी सीटों में आने वाले एक एक गांव को कवर करना पार्टी नेताओं के लिए चुनौती बना हुआ है। चुनावी मौसम में जिला परिषद मुख्यालय में सभी पदाधिकारियों के कक्षों में वीरानी सी छाई हुई है। बीते दो दिनों से कोई पदाधिकारी मुख्यालय नहीं आ रहा है। सभी अपनी पार्टी के उम्मीदवारों के चुनाव प्रचार में जुटे हुए हैं। ग्रामीण भागों से अपना काम करवाने आने वाले नागरिक भी फिलहाल यहाँ नहीं आ रहे हैं, जिससे कार्यालय भी सुनसान देखे जा रहे हैं। सभी विभागों में शांति देखी जा रही है। इस बीच प्रशासन ने 5 अक्टूबर को होने वाले मतदान के लिए काटोल, नरखेड़, सावनेर, कलमेश्वर, रामटेक, पारशिवनी, मौदा, कामठी, उमरेड, भिवापुर, कुही, nagpur ग्रामीण व हिंगना तहसील के मतदाता अपने वोटों का उपयोग कर सके, इसलिए संबंधित सर्कलों में स्थानीय अवकाश घोषित कर दिया गया है।